कि असलाव़के वेलकम टो मैंस्तेजों लेर्निंफ भैंट चैरेनल चलिए इससे स्टार्ट करते हे हमारा आज का हूछ का आज का लेटर में हमने हैं वह विल जॉतरेले वह इलिक प्रेग कानसीमें सबम थक्री क्या था अब हम आज का हमारा फ्रीप्त छेक्टर आहे इसमें आज कांष वाविलेस्थ कि प्रेक्रइट करेंगे और फ्रीप्त अविलेस्थ करेंगे और वाविलेस्थ cricket के वो सन। आड़ेस होते है The sound which is created by tongue only जो हम वावल वो सौन को कहते हैं जो सौन हमें जब हमें क्रेट करते हैं तो उसमें टंग के लावा कोई और और अर्गन इन वालों नहीं होता है उसको हम वावल कहते हैं In Stunography Stunography में हमें 12 वावल सौन है 12 वावल सौन है सिक्स हमारे है Long यानि कि इनको हमें Long वावल साउनस इनको हम हेवी भी कहते हैं इनका दूसरा हेवी भी हमें हमें याद रखते हैं ये वावल वावल भी है हेवी वावल सौनस और दूसरे से किसे है शौर्ट या अल लाइट इनको कहते हैं शौर्ट या लाइट वावल सौनस वावल इसके बाद है वावल साइन इन्स्टनिग्रफी दियरा टू साइनस फॉर वावल शोविंग जिसे हम शोवावल करते हैं यहां पर दो हमें एक है हमारा डॉट यहां कि हम डॉट से शोव करते हैं वावल एंड दूसरा है हमारा डैश दो ही साइन है जिन से हम वावल शोव करते हैं इसके बाद है वावलस में हमारा तिस्टा पाइंट याद रहा है में वावल प्लेस इन स्ट्रोक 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 में हमारे वावल प्लेस का होती है वावल प्लेस है हमारे पास तीन एक तो होती है पहली हम फोस्ट प्लेस इसको बलते हैं फोस्ट वावल प्लेस इसको बलते हैं वावल प्लेस थोड है हमारे यह फोस्ट है यह होती है अध प्लेस अध स्ट्रोक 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 स्ट्रो मिडल या सेंटर आफ ए स्ट्रोक थोड हो दी है एंदिंग पॉइंट ओफ ए स्ट्रोक यह हुगी हमारी हुआवल प्लेस फॉस्ट प्लेस होती है स्टॉटिंग पे शेकर होती है मिडल पे एंदिंग पाइट पे इनको हम बोलते हैं हुआवल प्लीस प्लेस प्लेस फॉर एंपल यह हमारा है परब मिडल यह हमारा यह स्ट्रो टोड जोड दॉट तोड गोगर हरे, वे, ये, हा, हे, फी, वी, थी, दी, सीजी, ये, ये, ए, जी, ल, र, घुन, सीजी, न, मॉनौ, ये, हमेरे, स्टार्टिंग, इनकी फॉस्ट भी ए, यहां से स्टॉक्ट शूरू हो था ये, यहां से इस तर शुरू होता है यह हो गया इसका फोस्ट और यह होगी इसका फोस्ट फ्लाइश और मिडल में हो गई यह duż इस तरह इसकी यहां पर फ्रस्ट प्लेश से कुद फ्लेश फोस्ट फ्लेश फोस्ट इसके यहांपर फॉस्ट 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 फ जोग इसकी पोस्ट, पोस्ट, इसकी पोस्ट, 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 यह होगी इसकी सेकर्ड, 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 इसकी सेकर्ड यह हो गया हमारा वावल प्लेसेज différentes, वावल में अलाइनप्ट भी होता है वावल जब हम किसी कौन्समेट पर वावल डालते हैं तो वावल पर डिप्टेटेट होता है कि वो उस टृट को कहां ले जाए उस ट्रों के तरह को डोइन ले जाए है एक तो होता है एक तरह इ ο दकलίν मिट होता जब कोई हrias यमाड को बाउन दोstat vazफे ओस है उसृव ग्यांट को आप जाता है जाने कि हम जैसे यदि एक एगर हम खऴकर कोई regional तो हम ऐसे लिखेंगे यहां पर इसम्पल यह लिख götर हम प्यत Tail मगर जब हम इसको आप कि वावल डालनी की जो आब अब टालाएन इसको ली जाएगा तो हम को इस को इसको इसमारा कान्स्ट में तब यहां पी तब आप यहां फे लिखना है बलकि इसको एब अब ओड़ नहीं है जितना हम निए उपर छोड़ा है उटना है अब लैंट तक ऐसे ही इसको हम बोलते हैं इसे तरह अगर टी पे भी आ गए तो यहां पी अगर चव पी आ गए तो यहां पी अगर को पी आ गए होरिजन्टल पी आ गए तो हमी यहां पी लिखना है है ऐसे लिखना है लाइन को अगर हमें यह होरिजन्टल हम ऐसे लिखते हैं अगर हमारा अब स्ट्रोक हो जो डाउन उपर की तरह जाता है स्ट्रोक जैसे रे है वे है यह है यह है इन स्ट्रोक उसको जब हम अब दर लाइन के तो इनको वहां से जितना हम नीची जोड़ना है उतना नीची छोड़के उससे उपर लिखना है इनको शुरू करना है जैसे जनरल हम लिखते हैं रे यहां से मगर जब हमें इनको यह वावल अबॉदला इन वाला वावल आ जाएगा तो हमें इसको यहां से स्टाट करना है और यहां से ही इसको नीचे छोड़ना है ऐसे अगर वे को लिखेंगे तो हम वे को ऐसे लिखेंगे या यह को ऐसे लिखेंगे या हग हे को ऐसे लिखेंगे अगर करवड़ हो तो करवड़ को भी ऐसे लिखेंगे ऐसे नीचे हमें अबो दा लाइन में हमें नीचे इतना जगा इतने प्लेस स्पेस रखनी है जितना हम उपर इलते हैं इन जनरल दूसरा हमारा था ओन दा लाइन ओन दा लाइन वही इंसे टोग जहां पर होता है इसको लाइन को टाइच करके जैसे हम इंजनरल दिखते हैं ऑन दा लाइन उसी को कहते हैं जैसे इंजनरल यहां पर लिखते हैं भी यह टाइच करता है लाइन को इसको भाम बोलते हैं ऑन दा लाइन यही है ऑन दा लाइन हमें टाइच लाइन पर इस लाइन पर रखना है झाल झाल यह हो गया हमारी ओन्धाल इसके बाद है हमारा एक क्रोस्त लैन आने तो हमी इसको यहां ऐसे लिखना है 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 यहां तक इसको यहां ऐसे लिखना है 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 यहा वैसे लिखना है फी को ऐसे लिखना है ठीको दीख शो को अज़ा को जब हमारा होर्जनल इसम में हो आ जाएगा एक्रोस दलाइन पे तो हम इसको एक्रोस नहीं बिलकि ओंदलाइन नहीं लिखना है एक्रोस में भी हमें यह याद हो जो होर्जनल जो होते हैं उनको हमें नीचे नहीं ले जाना है जब वो खाली हो अगर उनके साथ कोई जॉइनिंग में हो तब हमें उनको जॉइनिंग में एक्रोस ले जाना है जैसे हम लिखेंगे इनके साथ आगए केप तो हमें जिस तरह जॉइनिंग में हम इन जैनल जॉइनिंग रोल है हमारे केपी हम लिखते हैं ऐसे यगर केपी तो हमें इस पी को नीचे रखना है ऐसे हम लिखेंगे यह होगा रहा हमारे जॉइनिंग में हो अगर हमारे के और आ गया के एरे आ गया इस तरह हम लिखते हैं इन जैनल इन जॉइनिंग हमें ऐसे लिखेंगे अगर हमारा हम इन ही आ गया दे इस तरह हम लिखेंगे और इस तरह हम लिखेंगे दोंट स्ट्रोक यह होगी हमारी अले इन में जा बस्ट बस्टब